हेलो गाईज, वालकम बैक टू माई चैनल, चलिए आज बनाते हैं बादाम वाला दूद, या बादा मिल्क से, या बादा मिल्क कुछ भी बोल सकते हैं, उसके लिए आधा किलो हम दूद यहां पर बैठा लिये हैं, और यहां पर 20-25 टो हम बादाम को अच्छा से भीगो के उ और इसका एक फाइन हम लोग पेस्ट बना लेते हैं, इसमें हम थोड़ा सा दूद डालके इसका फाइन पेस्ट बनाएंगे, अब यहां पर ही दूद के जगा पानी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम यहां पर देखिए दूद डालके इसका फाइन एक पेस्ट बना लेत और यहां पर देखिए हम कास्टेट पाउडर को ले लिए हैं दो टीस्पून कास्टेट पाउडर को हम लोग यहां पर मिला लेंगे दूद का साथ में ही थोड़ा सा इसमें हम लोग दूद को डाल देंगे डालके जैसी लम्स्प्री घोल एक बना लेंगे जैसी की गुटली ना रहे इसमें अच्छा से इसको हम लोग चमच के सहायता से सेख करेंगे ताकि बढ़ा से घूल जाए यहां पर देखिए दूद में हम लोग चीनी को डाल देते हैं क्यूंकि दूद बहुत काफी टाइम से उगल रहा है और जो पीस के रखे थे बढ़ाम को उसको भी डाल दिए और थोड़ा सा दूद डालके उसको हिलाके हम लोग दूद में डाल देंगे ताकि बढ़ाम कु के लिए दूद को हमनों ऐसी ही उबलते रख देंगे उबलने के लिए फिर इसमें हमनों जो घोल के रखे दे काफ्टेड पाउडर को उसको डाल देते हैं डालके अच्छा से अब मिलाएंगे अब इसको हमनों दो से तीन मिनट तक लोटू मीडियम में रखके ग्यास को उ सुरू हो जाएगा तो खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा गाइस और हेल्दी रेसिपीक है बच्चों को जरूर से दीजे क्यूंकि स्कूल टाइमिंग जब रहता है तो यह सब हमनों बना के दे नहीं सकते हैं अभी बच्चे घर पे हैं तो सारे चीज एक एक करके बन यहां पर देखिए हम ठंडा कर चुके हैं दूद को हम फ्रीज में रख दिये थे अब इसको हम एक ग्लास में डाल के दे रहे हैं बच्चों को उपर से थोड़ा सा बदाम को क्रस करके डाल दिये अच्छा लगे वीडियो तो लाइक कोमेंट से अर कीजिएगा और जितने भी नए दोस्त देख रहे हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं बुलिएगा सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दवा कर नोटिफिकेसन ओल कर दीजिएगा ताकि हम जो भी वीडियो अप्लोड करें अब तक तुरंग पहुंजा चलेगा इस मिल मिलते हैं नेक्स मुलाइ नेक्स